पिछले दस साल से तो यही बुक करा रहा हूं बच्चो को तो देखो पहले मैंने बताया था कि लास्ट में सवाल में आपसे क्या बोला जा सकता है बताया था ने एक सवाल देदेगा आपको और वो दो तरीके से पूछ लेगा इसमें वही है क्या बोल दिया आपको ब्रांच स्टॉक डेटर से बनाईए और लास्ट में बोलता है वेरिफाई नेट प्रॉफिट वाला सिस्टम से बना लो और हो जाएगा वेरिफाई तो इस अपने आपको चेक करने के लिए आप सीख रहे हो जो सही सीख रहे हो कितना सीख रहे हो अब मतलब कि आपको एक पता देना कि या दोनों मैथट में से प्रॉफिट सेम ही आता है चलिए सवाल आपके सामने है दीपक कहना है कि सर वाटसप पर वाटसप पर डाउट सॉल्व बिल्कुल करते हैं लेकिन कल से आपको पता हिए कि स्टेटेजी चल रहा था थोड़ा बहुत तो कल से मैंने किसी का डाउट सॉल्व नहीं किया है करते हैं वैसे कल से डाउट सॉल्व नहीं किया है मैंने फिलाल एक दो दिन हो गए है थोड़ा बहुत इसी में बिजी रह गए है बाकी डाउट आपके सॉल्व होंगे और जैसे आपके लाइव क्लास के अंदर तो जो मर्जी पूछो मैं तो बताई दूँगा जो वाटसप वाले डाउट है वो थोड़ा सा एक दो दिन में ठीक हो जाएगा वह ब्रांच स्टॉक बनाना है अड्जस्मेंट बनाना है ब्रांच प्रॉफिट एंड लॉस बनाना ह इस टॉक रिजर पर मैं कोश्टन मार्क लगा दूँगा अभी नहीं सिखाऊँगा क्योंकि वह बच्चा कन्फ्यूज हो जाता है मैं सबसे लाश्ट में बता दूँगा यह वाला कोश्टन लेगे ठीक है न तो क्या बनाना है ब्रांच इस्टॉक पहले से आता है अगर हम देखे ना इसको अगर आप ठीक से एक बार और जितने कोश्टन मैं करवा रहा हूं जितने कॉंसर्ट करा रहा हूं एक बार आप ठीक से ढंग से देख लो आप इसको अगर तो उसमें क्या रहेगा आपका रिवाइज हो जाएगा अच्छे से और आपको प्रॉब्लम ही नहीं आनी डेटर अगेन यहां बना लेते हैं यह ब्रवा रांचस्टॉक अजड़िकь ऐसे हैं तो यहां बर बनाचस्टॉक अटाएवा नहों मौwegen रहने ठीक समझ कशने कुď रहा हूं सुरूज कूं। यह है ब्रांच स्टाउक मैं पर्टिकुलर डेबिट क्रेडिट नहीं लिख रहा है आपको नहीं लिखना आपने भी लिखना है यह डेटर अकाउंट ठीक है सर एक पीछे बना लेते हैं एक और अकाउंट प्रांच से लिखना है प्रांच से लिखना है चलिए फटा फटा से देखते हैं मैं सभी बच्चों को बोलूँगा कि भाईया जरूर पढ़ लीजिएगा आपके लिए देखिए काम का भी है और फिर थोड़ा टिपिकल भी उसमें सेक्शन लिखने नहीं लिखने कैसे करने नहीं करने वो जरूर ध्यान दीजिएगा 10 से 15 दिन में आप लोग का हो जाता है तो बहुत बढ़िया बात है तब इसलिए बस करता होगा TTS में कहा होगा 15-30 TTS में कितने classes ही हो जाएगी आपकी 5-6 इससे regular करने वाले और ऐसा हो भी सकता है कि एक पार्ट आपको आनंसर करवा रहे हैं तो एक पार्ट जल्दी कवर करवाने के लिए शायद एक पार्ट जो है partnership वाला वो मैं करवा दू फटाफट और LLP वाला मैं करा दू क्यूंकि यह मेरा ही सब्जेक्ट है आगे चलके मुझे LLP accounting में पढ़ाना ही है आगे चलके partnership उसमें पढ़ाना ही तो बस मुझे align करना होगा जो Indian contract act है ओफर acceptance है या फिर आपका quasi contract है या फिर आपका जो तो मैं करा देता ज्यादा नहीं है मेन होता है उसके अंदर समझना ठीक है है एक बेल्मिंटेंट प्लेज ठीक है बेल्मिंटेंट प्लेज जब लॉप पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि जिसे हिंदी में सुत्रुपगी कहते हैं कि अगर आपने किसी को कोई समान दे दिया तो इसका मतलब यह नहीं होता कि आप उसको साथ तोड़ कर दोगे अगर जैसे मैंने बोला कि ले भाई मेरे मोबाइल ले और आपने क्या करा उस मोबाइल को तोड़ दिया तो मैं आपके उपर केस कर सकता हूँ मेरे को उसी कंडीशन में मिलना चीए वापस चलिए कहता है सुभास इलेक्ट्रोनिक हैस दा ब्रांच इन चंडीगर्ड एड ग्वालियर हूम गुड्स और इन वाइस कॉस प्लस पच्छिस परसेंट सर कॉस प्लस परसेंट है सीधी सी बात है कितने परसेंट पर खेलेंगे हम बीस परसेंट पर करेंगे दा फॉलविंग इन फॉर्मिशन ट्रांजेक्शन चंडीडगर्ड ब्रांच फियर एंडिट इकत्यस मार्च कहता है स्टॉक एट इन वाइस प्राइस ओपनिम्ग ब्लेंस तो बैलेंस बीडी ऑक बैलेंस बीडी सर चाहरेंद इस पैमेंस बीडी ब्लेंस बी-डी के बार डेंस अिकस्स प्थी क्शज में भ्लेंस ओब Swiss सूब्ला है मैं यहींगना आँगा पीछे बिछे चलिए सर इसके पैटी कैस expense का डेड़ सो रुपिया तो ये पैटी कैस हमारे क्या होता है सर पैटी कैस हमारा होता है क्या चलो चर्चा करी लेते आ गए तो पैटी कैस का मतलब होता है कि आपको और एक इखटा लंसम अमाउंट दे देता है कि कोई भी अगर ऑफिस में आता जाता है तो उसके लिए खर्चे यानि रोज मर्रा के खर्चे के लिए खटा पैसा दे दिया मैंने मानलो आपको 5000 रुपे दे दिया डेली के खर्चे के लिए 5000 रुपे आपको डेली के खर्चे के लिए मैंने दे दिया तो मैंने अभी आपको 5000 रुपे खर्च तो नहीं हुए तो मेरे लिए वह एसेट्स है मैं ले भी सकता हूं आपस तो वह एसेट्स है तो पैटी कैस एसेट्स है तो जब भी अगर हैड आफिस मुझे पैसा देता जाएगा देता जाएगा इधर लिखूँगा और बैलेंसिंग फिगर इधर जो भी निकलेगा इस साइड में जो भी बैलेंसिंग फिगर निकलेगा वो क्या होगा यूज यूज का मतलब expense ऐसे समझेगा आपको मैंने सुभे सुभे 5,000 रुपे आपके पास पढ़ा था मैंने 2,000 रुपे और दे दिया खर्चे के लिए पूरे दिन का खर्चा करना टोटल पेमिंट कितना हो गया साम को आपने बोला सर 500 रुपे मेर पास बचे हुए है तो मैंने बोला भाई बाकी कहां गये आपने बोले 25 रुपे क्या हो गये खर्च और पी एंडल के अंदर खर्चा आता हो तो यहां पैटी कैस अगर मुझे लिखना होगा तो खर्चा ब पता हैं कहां करा करते थे डेटर सिस्टम में डेटर सिस्टम में क्या करते थे ओपनिंग बैलेंस यहां लिख दिया क्लोजिंग बैलेंस यहां लिख दिया और जो एचो ने दिया वह यहां लिख दिया यही करते थे न तो उससे क्या होता था ओवर ओल्टॉमेटिकली खर् अधर हम दिखाते तो opening closing और इधर एक्चो से तो automatically expense उसके अंदर आ जाता था हमें दिखता नहीं था लेकिन automatic expense लेकिन इस वाले account में तो आपको expense दिखाना पड़ेगा तो इसलिए यहां पर मैं एक account बना लूँ या आपका normally use कर लूँ तो सबसे पहले petty cash में क्या आ जाएगा इस side में sir to balance to balance bd फिर by balance cd sir bd सवाल में 500 रुपे कहता है आ जाएए sir आगे हम petty cash के बाद आ जाते हैं transaction 21-22 में goods sent to branch at invoice 24-24 to goods sent इसके बाद कहता है के goods return to head office invoice price by return इसके बाद cash sales तीन लाग एक लाग एक लाग पांच हजार क्रेडिट सेल्स हो गया नॉर्मल लॉस अब देखो नॉर्मल बता दिया इसने देखो कितना आसान question था annual लिख रहूं में तीनषो पक्चास गुडस प्लीफर्ड abnormal हहता है प्लीफर्ड का मतलब होता है चोरी हो जाना प्लीफर्ड NORMALI होता है क्या है जैसे की दुकान go down से समानना छोटे मोटे चोरी हो जाते है उसे प्लीफर्ड बोलते है जैसे मान लेते हैं कि चूहे ने तो वो प्लीफर्ड के अंदर count हो जाता है ठीक है तो चोटी मोटी चोरी को कहते हैं तो गुट्स प्लीफर्ड कौन सा loss होगा एबनॉर्मल गुट्स प्लीफर्ड मैं थोड़ा shortcut लिख रहा हूं शॉर्ट फॉर्म में गुट्स लॉस प्लाइफर्ड यह कौन सा loss होगा लॉस प्लाइफर्ड इसके बाद insurance company paid loss by fire जब insurance company payment करती है तो याद होगा £10 में मैंने लिख वाह choirutherington यह ओगा आपका ट्रेडिंग और यह होगा trading और insurance company दे तो इदर लिख देना कि कि इतने , चार-3 चलिए इंसारेंस कंपनी ने तीन हजार दिया कैस सेंट पूर पैटी कैस 32,000 रुपए हाँ कैस सेंट फूर पैटी एक्समेंस तो किस ने भीजा हैड ऑफिस ने बोला ले भाई 32,000 खर्च कर लिए तो ठीक है भाई 32,000 खर्च करने की बात कर रहे हैं तो एच्चो से आज गया पैसा इसके बाद बैड़ेट्स चंडिगड तो बैड़ेट्स इधर आ जाएगा और यही बैड़ेट्स दूसरी एंट्री यहां भी कर देंगे हम टू बैड़ेट्स इसके बाद गुट्स टान्सफर टू गवालियर ब्राँच अंडर इंस्ट्रक्च्शन गवालियर ब्रांच को ट्रांसफर तो हमने दिया होगा और वैसे भी देखलो, हम कॊन से ब्रांज बना रहे हैं, हम बना रहे हैं क्या? चंडीकर, और हम गौालियर को ट्राइंसफर कर रहे हैं, तो इसका मतलब से अगर हम किसी को दे रहे हैं तो हमारा श्टाक कम हो रहा होगा, तो हम किदर लिखेंगे? कितने का 12 सब्सक्राइब और कहता है कि गुड्स ट्रांसफर टु गौलिया एस पर दा इंस्ट्रक्शन प्रॉम एच्चो अच्छ यह पूरा ही पार्ट है इन्सॉरेंस चाज पेड बाइ एचो एचो ने पेड किया या कोई भी पेड करा खर्चा तो हमारा खर्चा रहेगा और यहाँ आ जाएगा इन्सॉरेंस goods returned by debtor debtor वाप सी कर रहा है तो by return और जब return करेगा तो हमारे stock भी बढ़ेगा ना इसके बाद बैलेंस Pヤश का दे दिया बैलेंस Datter का दे दिया Datter का बाइबैलेंस CD सर बाइबैलेंस CD कितना है Datter का तुम तम बताओ और P coupe Cash का कितना दे दिया 2600 तो sir यहाँ पर जो भी निकलेगा वो consume निकल जाएगा फटाफट निकाले लेते हैं 32 और 200 minus करो क्या आजाएगा by consume या या by expense कितना आएगा minus करो 31,000 और ये 31,000 खर्चा है क्योंकि तो ये खर्चा आजाएगा two petty cash हां ये 30 हां तो ये अच्छा इधर 150 इधर 250 करते हैं 30 कितना आएगा ये 3931 सही बोला है 900 थर्टी थाउजन हैगा ठीक है आ जाते हैं पैटी cash हो गया ये हो गया goods transfer to Gualier given as in transit कहता है भाई है जो मैंने समान भेजा ने Gualier वो transit में है रस्ते में है तो मैंने भेजा है न तो भाई रस्ते में तो तू समझ अगर मेरे पास आ रहा होता तो फिर मैं समझता सीधी बात है तो इस transfer का कोई मतलब नहीं है पिर पेर ब्रांच स्टॉक बना रहे हैं adjustment बना रहे हैं सारी चीजे हम बना के चल रहे हैं किसी के उपर अब बात करते हैं फटा फट यहां से टोटल करने का टोटल करो 440, 420, 460, 500 मैंने देखो फटा फट कर लिया टोटल आपने भी करना है balancing figure निकालो क्या आता है 460, 500 फटा फट से निकालो तेजी में मैं इसको भी बंद कर दूँ यहां two credit sales debtor को भी ध्यान देखना देखो credit sales उठागे लिखना हूँ यही रखा था सवाल में एक असी एक बीस तीन लाक buy cash क्या कहां पर एक लाग यह चलो उपर आला बताओ मैं देख लेता हूँ पर्टी बना रहा है पक्का कि यह वाद्टी आए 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 पक्काई कि अग्यावश्य को अग्यावश्य कई अग्यावश्य को पक्क्काई कि नहीं भाई बुक के अंदर कुछ भी दे रखो हमारा भी आना चाहिए न यहीं आ रहा है सेम आ रहा है ठीक है देख लो एक और मोबाइल में देखो ऐसी गलती होई जाएगी अब चलिए यहाँ से बैलेंसिंग फिगर निकालिए क्या निकलेगा यहाँ से बैलेंसिंग फिगर कैश एक तालिस एक सो पचास चलिए दिखा दो कैलकुलेटर नहीं निकल रहा तो बारह हजार असी हजार एक लाग माइनस चार सो पांसो ग्यारा हजार यह आ गया एक अस्सी एक सो बारह हजार एक से चार से अना ठीक है ना चलिए अब लोडिंग की बात करते हैं यह अकाउंट भी है फुल्ट बन गया अब लोडिंग इस पे निकलेगा इस पे निकलेगा इस पे सब पे कितना लगेगा 20-20% बाई साइड में आएगा ठीक है आप पताईएगा देखके तो बाई साइड में लोडिंग आएगा पहले उपनिंग स्टॉक पे लोडिंग चालिस पे 20% बाई आपका गुड्स सेंट पे लोडिंग आपका कितना था एक चालिस चार चार बीस का 84 इसके बाद क्या था सर बाई गुड्स रिटन भी था ना रिटन कितना आएगा पांसो का रिटन ही था पांसो का कितना आएगा हाँ रिटन पे कहा था दूसरा रिटन पे लगए एक मिनिट एक मिनिट एक मिनिट एक मिनिट हाँ रिटन पे नहीं आएगा इस पे नहीं आएगा इस पे नहीं आएगा बाकि यह वाला रिटन पे आएगा यह वाला रिटन पे आएगा तो टू लोडिंग किस किस चीज पर लोडिंग है यह बता दो मुझे इसको नहीं कि पर कॉपी कर लेते हैं नॉर्मल लॉस और लोग बहुत सारा लिख रहे हैं अलिए यह लिए मैं यह दुक्ति नॉर्मल लिटन पर आगया हमारा तीन हजार ट्रांसफर 12000 फर कितना ऐगा 2400 यहाँ पर आगया पहले हमारा क्या है रिटन कितना था ट्रांसफर इसके बाद नॉर्मल लॉस पूरा ही कितने इसके बाद सॉटेज था सॉटेज था फ्लीफर्ड था न एक नॉर्मल लॉस है हमारा और एक गुल्ड फ्लीफर्ड एक लॉस्पाइब फायर दो और है तीन और है तो सर एक आ गया हमारा लॉस बाइब फायर कितने रुपे का था एक प्लीफर्ड और एक टू लोडिंग क्लोजिंग स्टॉक बताइए ये कितना था प्लीफर्ड पे यहां छे सो तो यहां पे छे सो था तो चौदा सो यहां फायर पे आट सो तो यहां यहां बारा सो तहीं चल रहे ना अब लोडिंग क्लोजिंग पे क्लोजिंग के तो एबनॉर्मल है ना तो एबनॉर्मल लॉस बाइफायर में चार हजार का आठ सो आ गया और उदर बत्तिस सो आएगा फिर मैंने बारा लिखा है ठीक है अब आजाते हैं आगे किसका एक एक तालिस एक सो पचास का बीस परसेंट अठाइस दो सो तीस अठाइस दो सो तीस अब फटा फट से निकालते हैं जी पी 84 और एट 92 अब माइनस कर दो 92 माइनस में 3000 माइनस में 2400 माइनस में 350 800 माइनस शेसो चपन दो सो पचास चेक कर ये जी पी हाँ 620 स्वरी 56620 मेरे कैल्कुलेटर में ये दिख रहा है मैंने बोल गलत दिया 56620 और बाइ साइड में और इधर कर देंगे हम टोटल 69 और 2 आ जाएगा हमारा नेट प्राफिट माइनस 400 माइनस 200 माइनस 31 900 माइनस 400 और माइनस 32 बाइस 520 आ रहे हैं अंसर मैंने क्यों इसका कैल्कुलेटर बड़ा खतरना गया ये 1400 ठीक लिखा है मैंने 2400 अबनॉर्मल हाँ तो कितने 21 प्राइस 520 आंसर चेक करें आंसर चेक करें ठीक है अब ध्यान दीजिए सवाल देखो हम करते जा रहे हैं थोड़ा मैं स्पीड लेके चल रहा हूं लेकिन आप इसको एक बार आराम से देखिएगा और इस सवाल को दुबारा से करना है आपने चैप्टर में आप देख रहे होगे घुमा फिराक अगर आपको basic concept अगर strong तरीके से पता चल जाए तो आप सवाल को कर सकते हो थोड़ा आपको मैनेत करना होगा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि time कम है नहीं तो मैं सारे सवाल बूर्ड पे कराता अब अगर सारा सवाल करा हूंगा तो फाइदा नहीं है तो कुछ effort आपको लगाना है आपको इसके solution भी given है solution को भी देखके जो समझ में नहीं आता उस चीज के लिए हूं जैसे कि मैंने 3-4 question को मैंने समझा दिया वो आपने करने इट रहे ठीक है